पानी रुकना भी तो चाहिए और निकलना भी चाहिए तो गलती सब कर देते हैं इंडिकैप से की गलती करते हैं इतना है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में आओ आज इसके मात्यम से मैं जो आपको वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने हाइड्रोपॉनिक का सेटम अच्छे से बना सकते हैं इस वीडियो में आप सिख जांगे बिना जिस चैनल पर आएगे तो चैनल को सब्स्राइब कर लिएगा बैल आइगन को और पर सेट करेंगे जब भी हमको वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नौर्ट पाइप वाले लोगों को बहुत अच्छा भी लगता है और काफी अच्छ होता है तो है क्यासी यहां पे आप देखे आपको लेना है सभी जानते चार इंच का पाइब लेना है गाई तो उसमें आपको ओल कर लेने हैं इतनी दूरी पर करना होता है अगर आप पालग लगा रहे हैं तिर्व आप लीठी वेजिटेवल्स लगाने में तो मात्र 6 से 7 इंच 8 इंच की गैप दो छेट की बीच में होनी चाहिए या कम भी कर सकते हैं लिशी के लिए लेकिन लिशी भी इतनी स्ट्रॉंग अगर उगई भी बीच का जो फोर होता है अब है क्या सीन्ट आपने वोल कर लिया है अब आप सारी चाहिए समझेगा आपको उसमें जो यह इस तरह से कप होता है न यहां ओल के ऐसे बने रहेंगे नेक तीन इंच न लेना होगा अब यहां बें दूसरी पाइब में बना कर दिकार होगा अपने यहां पे उपर बोलि फर दी है। आपने नेकप लगा दिया। समझेगा पूरा वीडियो द्यान से दिखिए गार। कहीं आपने स्किप किया वीडियो तो बड़ी दिक्कत सजाएगी। दिक्कत गया होगी फिर से आप रिपीट करें देख सकते दिक्कत यही नहीं होगी, मैं मजाग करता था, तो है क्या सी, चार है जिसकी पाइप है, आपकी तीर इस्टानेट पॉर्ड है, और पानी इसके अंदर चल रहा है, अब आपको पता है कि पानी जब अंदर जाएगा, कि पानी रुकना भी तो चाहिए और आराम से निकल ना भीचाहिए, तो गल्दी सब कर देते हैं, इनड़ी करें, अब आपका कैसा होना चाहिए, किस तरह से उसमें छेड होना चाहिए, कासे है पानी निकलना चाहिए, इस तरह से बीज में शमादिया छखै, पानी तो निकले गाई, हमें तो पानी निकालने तो अदलब है, तो यहां पे भीच में छिएद आपको नहीं करना है, क्यों नहीं करना है, क्यों भी जब आप यहां पे, यहां पे छिएद हो गया आपका, यहां पे सेंटर में छिएद कर दिया आपने, तो पानी जा रहा है, पुरा कप में बीचो बीच में आते हैं पानी जो हमें पड़ा हुआ है और वो उतनी लेबल पे पानी है भी और नेट कम डूब गई है हमारी तो कोकोपिट क्या होगी भीग गई अब कोकोपिट हमें सब भीगी रहेगी तो देखें मिट्टी में पौदे इसलिए सड़ते है आब क्योंको उनको जादा पानी मिल जाता है तब भी वह सड़ते तो ऐगे गात जादा पानीं मिलेके तो पौदे शड़ी मिलेगी देखनी आइनली न वाई हमारा ही छेद करना है और दोनों side करना है क्या होगा जब हमारा in cap में यहां पर यहां पर नीचे वे छेद रहेगा ठीक है तो पानी के एक level रहा और निकल जाए रहा आप यहां पर बड़े में कर गया फेद हो पानी निकल भी रहा है तो यही चीज़ करना है अच्छा आप यह सोच रहे कि जब नहीं सट रहा है तो यहां से पानी उपर कैसे जाएगा उसको गीला जैसे होगा कैसे होगा तो है क्या चीति जब आप एक नेटकब आप ले लेते हैं यहां पर छेद वादा यहां पर तो उसमें आपने सुना होगा डियाबती जो होती है वो तेल में डूपती और उपर तेल जलता है तो यहां पर भी आपको एक जो कॉटन का कपड़ा होता है कॉटन का थ्रेट धाग कि आपनी बढागा गया अब पाणी बढागे से वह पाली पकड़ खर तरके ऊपर आगी नेक्पॉर्ट में और आपका पॉदा जो है वो सबाइब कर गया अद पौदा दीरे-दीरे क्या होगा उसकी जदेदी नीची आती रही लिए ठीके नीचे आदी आगी आप पौद अब चल रहा है तो है कि छेद आपको इंड गैप में बीचो बीच नहीं के नीचे करना है और जो आप स्ट्रक्चर बना रहे हैं यहां बीच तरह का कुछ करके तो नीचे यहां पर ऐसा को सिस्टम में रहे हैं उसका ढाल उपर नीचे सेट हो सके तोड़ा साथ अब पानी का फ्रो भी ऐसा रहेगा प्रिक आपको पचली वारी पाइप लेनी है जो जिससे लेवल लोग नहीं निकालते वह पाइप का युद्धा रखा है उसी पाइप का युद्धा उससी में पाली जाता तो धीरे दिने पाली जाएगा दिने दिने निकलेगा अब एक पाल में पानी एक राप इसमें इसना प्रिशार फे डाल देंगे तो पाइप में अंड़ पानी वह जाएगा लिखने रहे तो यह क्या होता है न मेरे साथ ब्सक्री उपर से पानी प्रिक में आपको पूरी जमीन खराब कुछ भी बीग गया सब चीज गया ताम से सट्चा तो ऐसे में तरने के लिए आपको पानी का फ्रोव भी तीरे रखना उसमें ठीक है तेज नहीं रखना है फानी का फ्रोव अब देखो यह रिस हो गया मैं इसको सब्सक्राइब देख रहे हैं कि यह हमने पाइप में जो एक एप लगाया था उसमें यहाँ आप एचिट पर पानी आएगा जन्नी तेसरी बाइप कर सकते है उसका पानी उसी स्पीड में जाएगा दीरे से निकल जाएगा इसमें आपने डोरी लगा दी सारी चीज़े कर दी और इस तरह से काम अराम से हो जाएगा तो इस तरह से आप इसको बड़े प्यार से सेटप अबना रेडी कर सकते हैं अगर को जी छूट रही हो भी तो फिर कमेंट में जरूर पूछ लीज़ेगा कि की स्टाय से सेटप ऐसे ही बनता है गए और अगर उसको पानी गुंगते हुए समय से जाएगा क्योंकि पारी तरह से फोर्स बढ़ेगा और थोड़ा सा लेव रहेंगे और एक चीज़ बता दूँ पादक लगाईए दनिया लगाई मिर्चा लगाई कुछ भी लगाई तीन इंस्टाय नेटकप लेना है अगला मैं बता हूँगा कि किस तरह के नेटकप आपके लिए साफसाथा तो टेबल रहेगा अभी वीडियो में तो बस अभी कि इतना ही वीडियो का से लगी प्रिस कमेंट बॉक में ज़रू बताईगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर देजीगा मिलते ही नेट्स वीडियो में निजया तुर भी जाज़ए तिल देन गुडबाई और सब्सक्राइब कर लिजए क्योंकि आब देने में बताऊना कि कैसा आपको नेट्वाउक चाहिए अब तक यह दिया तुम की रहा है तिल देन बाई